समय के प्रारंब में परभ्रम के दो भाग हुए पुरुष और प्रक्रति पुरुष ने अपने आपको तीन भागों में विभाजित किया शिजन करता प्रह्मा, बान करता विश्णू और विलीन करता मैं इन तत्तों को शक्ति प्रदान करने हेतु प्रक्रतिन स्वयम को तीन भागों में विभाजित किया लक्ष्मी, सरस्वती, तथा शिवा, इन तीनों शक्तियों के तीन तीन रूप बने जो तीनों प्रकार सिश्विजन, पहन और हरन का कारभार समालते हैं इनके ये नो रूप ही नो दुरका हैं इनका सबसे पहला रूप है शैल पुत्री चैल पुत्री अर्थात परवत राज हिमावन की पुत्रे और इसी कायन वर्षी ने वरिशारुदा के नाम से भी जाना जाता है नवदुरुगा का दूसरा रूप है ब्रम चारनी ब्रम अर्थात अबस्या, चारनी अर्थात आच्रन करने वाले ये रूप उस क्यान वर आच्रन का पतीक है जिसके माध्यम से इनों ने मुझे अपने पती के रूप में प्राप्त किया नवदुरुगा का तीसरा रूप है चंद्रगंटा मस्तक पे घंटे के आकार में आधा चलता, ये रूप अत्यंत शांती धायक और कल्यानकारी है विविन प्रकार के अस्त्र और शस्त्र, इनकी आठ बुजाओं में सुसच्चित है इनका तीसरा नेत्र सरय खुला रहता ये है नवदुरुगा का चौथा रूप इनकी मंद मंद हसी से संसार का जन्म संभव होता है और इसी कारण वर्षी से कुष्मानदा के नाम से जाना जाता है अश्त बुजा, शस्त धारिन, प्याग्रवाई, धिरन्यवलना केवल यही है जो सूर्य के भीतर, लोक व्यवास करती, दसों दिशा इनी से आलोके थे जिनकी कृपा से मूर्दा विज्ञान सागर में परिवर्थित हो चाती, वो है सकंद माता नवदुरुगा का पांच वारो, सिंग वाहिनी, और इनकी उपासना द्वारा मोक्ष का मार्ग सुलब होता है, जिस रूप में उन्होंने मैशासुर का वद्द किया, वो कत्या ही नहीं कहलाता है इनकी अरादना करने से अर्थदर्म, काम और मोक्ष फलों की प्राप्ती होती यह रूप कालरात्री रूप कहलाता है एक हाथ में लोहे कानटा और एक में खड़क, जिनका आशीष शुगों का करता और कारक है यह अंदकार का विनाश करती हैं, इनकी अरादना करने से असुरी शक्तिया में भईभीत हो जाती यह इनका महागौरी रूप है, श्वेत वर्न, श्वेत वस्त्रों से सुसजित, चतरबुच, तरशोलधारी, तालवाद्य धारन करने वाली यह इस रूप में अपने उपासकों को अवैदान देती मादुर्गा का नौवा रूप सिद्धात्री कहलाता है, अनीमा, महीमा, गरिमा, लगीमा, प्राप्ति, प्रकम्म, अशित्व, प्रशित्व, यह आठों सिद्धियां के वो लिनी की करपास से प्राप्त हो सकती है, मेरा अर्दिनार्वेशर रूप इनके सिद्धात्री रूप की ही देन है देवी पार्वती हिम नरेश हिमावन की पुत्री है मा शैले पुत्री प्रकृती का प्रति रूप है देवी पार्वती सदेव सभी प्राणियों की रक्षा करती है चाहे वो देव हो या मनुशे, मा सभी पे अपनी क्रिवाद्रिष्टी बनाय रहती है इसलिए जब महिसासुर ने संसार में अपना आतक मचाया तब मा ने महिसासुर मर्दिनी का रूप धारण कर दिया महिसासुर अपने संसारिक पुत्रों की रक्षा हेतु देवी पार्वती ने अनेक अधर्मियों का सर्वनाश किया है जगत जननी मा पार्वती को शक्त शक्त प्रणा शीष गंग अरधंग पार्वती सदा विराजत कैलाशी नंदी भिंगी नित करत है गुण भगतन शिव के दासी उड़ एड़ नित कर वमानव प्रणाशी नाएट प्रणा ट्रणाश ट्रणाश कर विराज़ आध यच्छे बास कर वार्वती ने रित पार्वती आड़